हेलो, आप सबका मेरे चैनल Spreading Law gyan में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आज आपको एक प्रॉब्लम जो एविडेंस एक्ट की प्रॉब्लम है यूपी जे 1999 में पूछी गई थी को पूछ रही। अगर आपको इसका उत्तर पता है तो इनबॉक्स में जाकर टाइप करिए, नहीं पता है तो मेरा पूरा वीडियो वॉच कर लीजिए। ख की हत्या के लिए क का विचारण किया जाता है। क्या कह रहा है कि ख की हत्या के लिए क का विचारण किया जाता है। क्या यह तथ्य कि ख यह जानता था कि क ने ग की हत्या की है? मतलब कह रहा है कि यह तथ्य कि ख यह जानता था कि क ने ग की हत्या की है, ख ने अपनी जानकारी को लोक विदित करने की धमकी देकर क को, क से धन उद्यापित करने का प्रयत्न किया था, सुसंगत है। विधिक प्रावधानों के संदर्भ में उत्तर दीजिए। मतलब क्या कह रहा है कि ख, ख की हत्या के लिए क का विचारण किया जाता है। यह तथ्य कि ख यह जानता था कि क ने पहले ग की हत्या की है और ख ने इस जानकारी को लोक विदित करने की धमकी देकर क से धन उद्यापित करने का प्रयत्न किया था, सुसंगत है। आइए देखिए प्रावधान क्या कहता है। कह रहा है कि प्रस्तुत समस्या जो धारा 8 है उसका दृष्टांत क है उस पर आधारित था। धारा 8 का दृष्टांत क पर आधारित है। धारा 8 हेतु, तैयारी और आचरण को सुसंगत बनाता है। धारा 8 क्या कहता है कि हेतु, तैयारी और आचरण कब सुसंगत होता है? तो धारा 8 हेतु, तैयारी, पूर्व और पश्चात का आचरण। कोई भी तथ्य जो विवादित तथ्य या सुसंगत तथ्य की हेतु या तैयारी दर्शित या गठित करता है सुसंगत है। मतलब क्या कह रहा है, कोई भी तथ्य जो कि विवादित या सुसंगत तथ्य की हेतु या तैयारी को गठित या दर्शित करता है तो वह सुसंगत है। फिर कह रहा है कि किसी वाद या कार्रवाई में, में किसी पक्षकार या पक्षकारों का अभिकर्ता, मतलब क्या कह रहा है, किसी वाद या कार्रवाई में कोई पक्षकार है या उसका एजेंट है का ऐसे वाद या कार्रवाई के बारे में या उस विवादक तथ्य या सुसंगत तथ्य के किसी तथ्य के बारे में आचरण या किसी ऐसे आचरण के जिसके विरुद्ध अपराध किसी कार्रवाई का विषय हो सुसंगत है। यदि ऐसा आचरण विवादक तथ्य या सुसंगत तथ्य को प्रभावित करता है या उससे प्रभावित होता है, चाहे वह पूर्व का हो या पश्चात का। मतलब क्या कह रहा है, किसी वाद या कार्रवाई में कोई पक्षकार या उसका एजेंट वाद या कार्रवाई के बारे में या फिर विवादक तथ्य या सुसंगत तथ्य के जो कि किसी तथ्य के, जो किसी तथ्य के आचरण या कि ऐसे व्यक्ति के आचरण के जिसके विरुद्ध जो है जिसके विरुद्ध अपराध किसी कार्रवाई का विषय हो। मतलब कह रहा है कि जिसके विरुद्ध अपराध है कार्रवाई का विषय, मतलब क्या अभियुक्त का आचरण की बात कर रहा है, सुसंगत है।
यदि ऐसा आचरण विवादक या सुसंगत तत्व को प्रभावित करता है या उससे प्रभावित होता है, आचरण चाहे पूर्व का हो या पश्चात का। आइए देखिए हेतु। हेतु को अधिनियम में परिभाषित नहीं किया गया है, किंतु कोई भी कार्य बिना किसी हेतु के नहीं किया जाता। मतलब क्या कह रहा है कि हेतु क्या होता है कि अधिनियम में परिभाषित नहीं किया गया है, लेकिन किसी भी कार्य को करने के लिए हेतु होना के बिना नहीं किया जाता, हेतु होना आवश्यक है। जो किसी व्यक्ति को उत्तेजित या उत्प्रेरित किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए करता है। मतलब हेतु का मतलब है कि जो ऐसे व्यक्ति को क्या करता है, उत्तेजित या उत्प्रेरित करता है कोई विशेष कार्य करने के लिए, वह हेतु है। इच्छा, भय और अन्य मनो मनोवेग या तर्क का जो है, इच्छा वेग या अन्य जो मनोयोग है या तर्क का विचार जो कि व्यक्ति के संकल्प को प्रभावित करता है या प्रभावित करने की प्रकृति रखता है, हेतु है। मतलब हेतु क्या है? तो कह रहा है कि हेतु है, कोई इच्छा है या भय है या कोई मनोवेग है या तर्क का का विचार है जो किसी व्यक्ति के संकल्प को प्रभावित करता है या उससे प्रभावित होता है, उसे क्या कहते हैं? हेतु कहते हैं। कहा जाता है कि बिना हेतु के कोई कार्य नहीं किया जा सकता, किंतु यह कहना गलत होगा कि अभियोजन को अपराध साबित करने के लिए हेतु का भी साबित किया जाना जरूरी है। मतलब कह रहा है कि हेतु के बिना कोई कार्य नहीं किया जाता, लेकिन यह जरूरी नहीं कि अभियोजन के लिए क्या साबित करना होगा, हेतु हेतु को साबित करना कोई आवश्यक नहीं है। जब जो चतुर्थ साक्षी द्वारा जो प्रत्यक्ष डायरेक्ट जो है विटनेस है उसके द्वारा हत्या साबित की की गई है, तब हेतु महत्वहीन हो जाता है। मतलब कह रहा है कि अगर च, मतलब प्रत्यक्षदर्शी साक्षी अगर प्रेजेंट है और उसके द्वारा कोई साक्ष्य दिया जाता है तो हेतु का महत्व कोई कुछ भी नहीं रहता, मतलब वो महत्वहीन हो जाता है। किंतु उन मामले में जो कि परिस्थिति जन्य साक्ष्य पर निर्भर करता है, हेतु अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है। मतलब कह रहा है कि जो सर्कमस्टांसेस एविडेंस पर निर्भर करता है जो मैटर, उसमें हेतु का साक्ष्य महत्वपूर्ण होता है। हेतु तब महत्व धारण करता है जबकि प्रत्यक्ष या विश्वसनीय साक्ष्य उपलब्ध नहीं होता। कह रहा है हेतु तब महत्व धारण करता है जब तब इम्पोर्टेंट दी, दी, दी जाती है हेतु को कि जबकि प्रत्यक्ष डायरेक्ट और बिलीवेबल जो एविडेंस नहीं होता मामले में, तो मामला केवल परिस्थिति जन साक्ष्य पर आधारित होता है। एक मामला आया था प्रताप सिंह बनाम स्टेट और एमपी 1971 का सीआरएलजे का मामला था। न्यायालय ने अब निर्धारित किया कि किसी भी सीमा तक का हेतु या तैयारी अपनी तरफ से अपराध को साबित नहीं कर सकता। मैं कह रहा कि किसी भी सीमा तक कोई हेतु है या तैयारी है अपनी तरफ से अपराध को साबित नहीं करता, यह केवल अन्य परिस्थितियों के साथ मिलकर ही मिलाया जा सकता है। मतलब कह रहा है कि खाली हेतु या तैयारी के आधार पर अपराध को साबित नहीं कर दिया जाता, अगर कोई अन्य एविडेंस है, अन्य सर्कमस्टांसेस है, उसको मिला के हेतु या तैयारी का साक्ष्य दिया जाता है। फिर आया था केस बोरी सिंह बनाम स्टेट ऑफ यूपी का उन्नीस सौ नवासी का। इसमें इलाहाबाद हाई उच्च न्यायालय ने क्या किया था, यह अभी निर्धारित किया कि जहां प्रत्यक्षदर्शी साक्षी उपलब्ध नहीं होते तो अभियुक्त को अपराध के के संबंध रखने के लिए परिस्थिति जन्य साक्ष्य दिया जाता है। मतलब कह रहा है कि उन मामलों में जिसमें कि प्रत्यक्षदर्शी साक्षी उपलब्ध नहीं होते तो अभियुक्त के अपराध को साबित करने के लिए परिस्थिति जन्य साक्ष्य दिया जाता है, किंतु हेतु संदेह से परे स्थापित किया जाना चाहिए। केवल सभी दृश्य या परिस्थिति जन्य साक्ष्य हेतु के अपराध के लिए के लिए अनुपूर्त करेगा। मतलब कह रहा है कि अगर संदेह के परे है तभी साबित किया जाना चाहिए, केवल केवल तभी जो है जबकि दृश्य या परिस्थिति जन्य साक्ष्य है तभी जो है हेतु का महत्व है, वरना जो है हेतु को जो है महत्व नहीं दिया जाएगा। एक केस आई थी यस यस सी बाहरी बनाम बिहार राज्य, ए I R उन्नीस सौ चौरानवे सुप्रीम कोर्ट की केस थी, जिसमें न्यायालय ने अभी निर्धारित किया कि जिन मामलों में हेतु का स्पष्ट प्रमाण है न्यायालय के निष्कर्ष को और अधिक पक्का और निश्चय निश्चयकारी बना देता है और कि अभियुक्त अपराध का दोषी है। मतलब कह रहा है जिन मामलों में हेतु का स्पष्ट प्रमाण है वह न्यायालय के निर्णय और उसे पक्का या विश्वसनीय बना देता है तो अभियुक्त अपराध का दोषी है, लेकिन हेतु के प्र, के प्रमाण के अभाव में उस अपराध को साबित किए जाने के लिए साक्ष्य का अविश्वसनीय बना देता है, क्योंकि वास्तव में अपराधी ही, ही जानता है कि किन परिस्थितियों में उसे अपराध करने के लिए प्रेरित किया गया। मतलब कह रहा है कि अगर हेतु का प्रमाण के अभाव में उस अपराध को साबित करने के लिए उसे अविश्वसनीय बना देता है। क्यों? क्योंकि खाली अपराधी ही तो जानता है कि वह किस परिस्थितियों में अपराध को करने के लिए प्रेरित हुआ था। एक केस आई थी गुजरात राज्य बनाम अनिरुद्ध सिंह का, ए I R उन्नीस सौ सत्तानवे सुप्रीम कोर्ट की केस थी, जिसमें उच्चतम न्यायालय ने अब निर्धारित किया कि हेतु साबित किए जाने पर जंजीर की एक कड़ी बन जाती है। मतलब कह रहा है हेतु जो है परिस्थितियां जो है परिस्थिति साक्ष्य के लिए जो है आवश्यक है कि वो एक जंजीर की कड़ी बन जाती है, हेतु को साबित करने के लिए एक जंजीर की कड़ी बन जाती है, लेकिन उसके अभाव के कारण अभियोजन पक्ष को मामले का अस्वीकार नहीं किया जा, नहीं कर दिया जाएगा। मतलब कह रहा है उसके अभाव के कारण अभियोजन के मामले को अस्वीकार नहीं किया जाएगा, हेतु का हेतु जो साबित हो जाता है वह जंजीर की कड़ी के रूप में होती है। अब कह रहा है कि प्रस्तुत समस्या में ख की हत्या के लिए क का विचारण किया जा रहा था। क्या यह तथ्य कि ख यह जानता था कि क ने ग की हत्या की है और ख ख ने अपनी जानकारी को लोक विदित करने की धमकी देकर क से धन उपाप्त करने का प्रयत्न किया था। प्रस्तुत समस्या में चूँकि क, क ने पहले ग की हत्या की थी, जिस बात को ख जानता था। मतलब क्या कह रहा है कि क ने क्या किया, पहले ग की हत्या किया, किया था, जिस बात को ख जानता था, उसने अपनी जानकारी को लोगों को लोगों से न बताने के बदले क से कुछ धन की डिमांड की। मतलब क्या कह रहा है कि उसने कहा, उसे जो है क को ब्लैकमेल किया और कहा कि मैं अपनी जानकारी को किसी को नहीं बताऊँगा अगर आप कुछ हमें धन दे देंगे, जिससे कि क क को ख की हत्या करने के लिए हेतु मिला, जिससे कि क जो है उसको जो है सोचा कि ख की हत्या कर देते, उसे हेतु मिल गया। क्योंकि यदि ख की हत्या न करता तो वह वह उस बात को लोक विदित कर देता कि क ने क ने ग की हत्या की है। अतः प्रस्तुत समस्या में क का क का ख की हत्या का हेतु जो है हेतु धारा आठ के अंतर्गत सुसंगत है। मतलब कह रहा है इस मामले में क क द्वारा ख की हत्या का हेतु जो धारा आठ के अंतर्गत सुसंगत है, किंतु जहाँ हेतु का साक्ष्य का साक्षिक मूल का प्रश्न है तो निसंदेह ही अभियोजन की अभियोजन की जो मामला है उसमें जो है जंजीर की एक कड़ी होती है, किंतु उसके साथ अन्य साक्ष्य भी होना चाहिए, तभी न्यायालय उसे दोष सिद्ध करेगा। मतलब कह रहा है खाली हेतु के साक्ष्य पर न्यायालय दोष सिद्ध नहीं करेगा, अगर अन्य मामला भी उससे सुसंगत है, एक जंजीर की कड़ी के रूप में है, तो न्यायालय क्या करेगा, अन्य साक्ष्यों के साथ हेतु के साक्ष्य को कंसीडर करेगा और उसके आधार पर अभियुक्त व्यक्ति को दोषी दंडित कर सकता है। इस तरह मैंने आपको प्रॉब्लम बताई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऐसी अच्छी अच्छी प्रॉब्लम के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक और कमेंट करिए। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू.